शुरू करें मित्रों, शुरू करें। मित्रों, मेरे साथ माननीय लालकृष्ण आडवाणी जी के जन चेतना यात्रा के प्रबंधन में सहयोग करने वालों का मैंने पहले आप सब जानते ही होंगे, लेकिन परिचय करवाऊंगा। मेरे वरिष्ठ राष्ट्रीय महामंत्री रविशंकर प्रसाद जी इस यात्रा में रहेंगे और इस यात्रा का सह संयोजक रहेंगे। हमारे और एक राष्ट्रीय महासचिव, राष्ट्रीय सचिव मुरलीधर राव, जो मेरे बाएं ओर बैठे हैं, वो इसका और एक संयोजक रहेंगे। भारतीय जनता पार्टी के राष्ट्रीय मंत्री श्याम जाजू, ये भी सह संयोजक होंगे। इस यात्रा के लिए 11 अशोका में हम एक समन्वय केंद्र, कोऑर्डिनेशन सेंटर शुरू करने वाले हैं। उसका संयोजक पार्टी के राष्ट्रीय सचिव भूपेंद्र यादव जी रहेंगे। मित्रों, जैसे पिछले दिनों में हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष नितिन जी ने घोषणा की, वैसे माननीय लालकृष्ण आडवाणी जी के नेतृत्व में पूरा देश भर हम जन चेतना यात्रा करने वाले हैं। जन चेतना यात्रा, उसका मुख्य उद्देश्य होगा सुशासन और स्वच्छ राजनीति के लिए। यात्रा का नेतृत्व माननीय आडवाणी जी करेंगे। इससे पहले माननीय आडवाणी जी 6 यात्राएं कर चुके हैं।
और हर बार अपने यात्रा के दौरान उन्होंने भारत के सोच को और भारत के राजनीति में एक बदलाव लाए हैं। राम रथ यात्रा से 2006 के भारत सुरक्षा यात्रा तक उन्होंने देश का परिक्रमा किया है। इस यात्रा 11 अक्टूबर लोकनायक जयप्रकाश नारायण जी के जन्मदिवस के शुभ अवसर पर उनके जन्मस्थली सीताबदियारा से प्रारंभ होने वाला है। पटना से 150 किलोमीटर स्थित सीताबदियारा में लोकनायक जयप्रकाश जी का जन्मस्थान है। वहाँ बिहार के लोकप्रिय मुख्यमंत्री, एनडीए के सहयोगी नीतीश Kumar जी इसको हरी झंडी दिखाएंगे। बाद में पूरा 38 दिन माननीय आडवाणी जी
So 38 there as well.
देश भर में जन चेतना यात्रा करने वाले हैं। आखिर में नवंबर 20 तारीख को नई दिल्ली में यात्रा का समापन होगा। उस दिन दिल्ली में एक बहुत विराट रैली करने का योजना भी भारतीय जनता पार्टी ने की है। आप सब जानते हैं, नवंबर तीसरी या चौथी हफ्ते में संसद का सत्र शुरू हो जाता है, शीतकालीन सत्र शुरू हो जाता है। इसलिए दो सत्रों के बीच में मध्यकाल में, यानी मानसून सत्र से शीतकालीन सत्र के बीच में ये महाअभियान आडवाणी जी ने और भारतीय जनता पार्टी ने कर रही है। इस यात्रा 23 राज्यों में और 4 केंद्र शासित प्रदेशों में गुजरेगी। हम इस यात्रा में 7,600 किलोमीटर सफर करने वाले हैं।
और इस यात्रा को छह खंडों में हमने विभाजन किया है, यानी इतना महान देश का परिक्रमा करना और 38 दिन में यानी 38 डेज में करना, ये अपने आप में एक चुनौती है। इसलिए ईशान्य भारत, अंडमान, ऐसे जगह पर हम हवाई मार्ग से जाने वाले हैं।
Eastern India
North east and eastern India,
and Andaman Nicobar.
Andaman और निकोबार में। और इस यात्रा 100 जिलों को कवर करने वाली है। यात्रा का स्वरूप हमने ऐसे सोचा है, प्रतिदिन सुबह 10 बजे यात्रा शुरू होने वाली है और रात 10 बजे तक चलने वाली है। इन 12 घंटों में हर दिन 6-7 घंटा वो सफर करने वाले हैं, यानी दिनम प्रति 250 से तीन को तीन सौ किलोमीटर का औसतन हमने यात्रा का रूट रखा है। और इस यात्रा के लिए हम एक बस को मॉडिफाई किया है, इसुजू बस को मॉडिफाई किया है और उसमें एक power lifted, power driven lift होगा, जहां भी वो गांवों को, शहरों को प्रवेश करेंगे और मंच के सभाओं के अलावा स्वागत केंद्रों में वो बोलने वाले होंगे, तो लिफ्ट, लिफ्ट के साथ वो प्लेटफॉर्म ऊपर आ जाएगी, वहां से वो लोगों को संबोधित करने वाले हैं।
और हर दिन तीन से चार सभाएं करने वाले हैं और लगता है सैकड़ों नुक्कड़ सभाओं सभा इसके साथ होने वाले हैं। इस यात्रा में, इस यात्रा के उद्देश्य के बारे में आठ तारीख के प्रेस कॉन्फ्रेंस में माननीय आडवाणी जी खुद कह चुके हैं। बाद में पिछले दिनों में माननीय गडकरी जी इसके बारे में विस्तार से कह चुके हैं। लेकिन पूरा देश आज भ्रष्टाचार के खिलाफ, कालाधन के खिलाफ और बढ़ती हुई महंगाई के बारे में और बार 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 आतंकवाद के हमलों के बारे में आंदोलित है, आक्रोशित है। इसलिए यदि इस सारे विषयों का, समस्याओं का एक ही समाधान है तो उसके लिए सुशासन चाहिए और सुशासन के लिए साफ राजनीति चाहिए, स्वच्छ राजनीति चाहिए। इस स्वच्छ राजनीति को कानून के प्रक्रिया से, यानी लोकपाल को, लोकपाल बिल, स्वतंत्र असरकारी लोकपाल बिल हो सकता है, कालाधन वापस लाने के लिए एक कानून हो सकती है, और जैसे मध्य प्रदेश, बिहार, झारखंड, हिमाचल प्रदेश, छत्तीसगढ़, ऐसे कई प्रदेशों ने लोक सेवा गारंटी एक्ट लाई है, ऐसे कानून हो सकता है। और उसके साथ भ्रष्ट अधिकारियों का जायदाद जब्त करने की जो स्पेशल कोर्ट्स एक्ट है, जिसको बिहार और मध्य प्रदेश ने लागू किया है, ऐसे एक्ट हो सकता है, यानी कानून के प्रक्रिया के तहत। और दूसरा, प्रशासन की पारदर्शिता, यानी ई गवर्नेंस के तहत e tendering, e procurement, e distribution, e recruitment, ऐसे कई सुधारों के साथ। और तीसरा, जनता के सहभागिता के साथ हम हासिल कर सकते हैं। इसके लिए जो सुधार चाहिए, यानी न्यायिक सुधार हो, चुनाव सुधार हो, और राजनीतिक सुधार हो, कानूनन सुधार हो, ऐसे सभी सुधारों को, प्रशासनिक सुधार हो, ऐसे सभी सुधारों को मद्देनजर रखते हुए इन सारे विषयों के बारे में जन जागरण करने के लिए, जन सहभागिता लेने के लिए और जन के मन में जो आक्रोश है, जो बेचैनी है, उसको चैनलाइज करने के लिए भारतीय जनता पार्टी ने आडवाणी जी के नेतृत्व में ये जनचेतना यात्रा शुरू कर रही है।